अनुश्का शर्मा आज अपना 31 बर्थ डे सेलिब्रेट कर रही हैं अनुश्का ने साल 1217 में भारती क्रिकेटर विराट कोहली से शादी कर ली थी अनुश्का और विराट की शादी बॉलिवुड की सबसे रॉयल शादियों में से एक है दोनों ने इटली जाकर हाथ में फेरे लिये थे एक दिन पहले तक भी किसी को विराट अनुश्का की शादी की खबर नहीं थी फिर 11 दिसंबर को अनुष्का और विराट की शादी की तस्वीरे सोशल मीडिया पर सामने आई विराट अनुष्का की शादी की तस्वीरे देख फैंस जूम उठें अब इस कपल की शादी को एक साल हो चुका है अनुष्का के बर्डे पर हम आपको बताते हैं कि उन्होंने अपनी शादी में कितना फर्चा किया था विराट और अनुष्का की शादी किसी पर्यों की कहानी से कम नहीं थी अनुष्का खुद भी अपनी शादी में एक प्रिंसेज लग रही थी वहीं विराट भी एक राजकुमार की तरह आएं और अपनी प्रिंसेस को ब्या कर ले के गएं अपनी शादी को रोयल बनाने के लिए विराट अनुषका ने पानी की तरह पैसा बहाया सिर्फ पचास महमानों के बीच रोयल शादी करने का आइडिया अनुषका का था वो भीड बार से दूर शादी करना चाहती थी इसके लिए विरुषका ने चार महीने पहले ही प्लानिंग करनी शुरू कर दी थी अपनी शादी के लिए विराट और अनुषका ने दिल्ली बेस वेडिंग प्लानर देविका नरेन और उनके फोटोग्राफर पती रदिक से कॉन्टेक्ट किया था देविका ने एक वेड़ साइट से बात करते हुए विराट अनुषका की शादी को लेकर कई खुलासे किये थे शादी के लिए हॉलाइंट से फूल मंगा गये थे और इंडिया का फैबरिक इस्तवाल किया गया था देविका के मताबिक इस शादी को खास बनाने के लिए उनकी पूरी टीम ने 45 दिन तक महनत की थी मुझे अनुषका ने मेरे प्लानर शादी स्क्राट के जरीए कॉंट्राक्ट किया कॉंट्राक्ट साइन्स करने से पहले मुझे इस बारे में बिल्कुल नहीं पता था कि किसकी शादी है और कहा होगी अनुषका विराट बहुत धार्मिक हैं रूमी फेमस कवी को बहुत पसंद करते हैं इसलिए हर महमान को रूमी की कवीताओं का कलेक्शन गिफ्ट के तौर पर दिया गया शादी के वेन्यू को एक गार्डिन की तरह सजाया गया था बता दे कि विरुषका ने अपनी शादी में करीब 100 करोड रुपे खर्च कियें जिस रिजॉर्ट में विरुषका की शादी वो खास उनके लिए दिसंबर में खोला गया वन्ना ये रिजॉर्ट हमेशा अप्रेयल में खुलता है यहां एक व्यक्ति के एक हफते रुखने का खर्च करीब 1 करोड रुपे हैं इस हिसाब से देखे तो विरुषका की शादी के लिए मेहमानों को ठहराने में ही 45-50 करोड रुपे का खर्च आया अनुष्का विराट की वेटिंग को इंडियन टच देने के लिए शेहनाई, धोल ताशे और भांगडे का भी इंतिदाम किया गया था टीम खबर चौरा हा